दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले जोहानिसबर्ग वर्सेस सनराइजर के बीच में होने वाले T20 मैच को कवर करेंगे। यहाँ पर मैं आपको दो से तीन ऐसे रिस्की प्लेयर के बारे में बताऊंगा जो कि आपको यहाँ पे जिताने वाले हैं। आपको जीएल में कैसे रोटेशन करना होगा, स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम ये मैच जीतने वाली है, कौन सा बल्लेबाज किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, नए आए हो तो दो काम कर लेना। पहला कि चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हर एक मैच की वीडियोस आपको इसी चैनल को मिलने वाली है जिसमें मैं अपने पैसे लगाऊंगा। दूसरा कि अगर आप मेरे खुद की फैंटेसी टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो तो जैसे ही टॉस होगा उसके बाद जो भी फाइनल टीम होगी मैं अपने टेलीग्राम और चैनल का आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में फ्री में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले ये जो मैच है मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जिसकी भी टीम यहाँ पे बल्लेबाजी में अच्छे रन बनाएगी उसी की टीम के जीतने के चांस ज़्यादा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो मैच है सनराइजर की टीम के जीतने के चांस ज़्यादा है, क्योंकि सनराइजर के पास चाहे बल्लेबाज हो या बॉलर दोनों ही काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। जेएसके की टीम मैच जीत सकती है, जोबर्ग सुपर जायंट्स की टीम, सुपर किंग की टीम ये मैच जीत सकती है सिर्फ एक कंडीशन पे, जब इनके एल्दू प्लॉय, रीजा हेनरिक्स और फाफ डु प्लेसिस तीन के तीनों प्लेयर फॉर्म में आ जाए। आखिरी वाले मैच में फाफ डु प्लेसिस और एल्दू प्लॉय ने बल्लेबाजी में ओपनर आकर के काफ़ी तेजी से रन बनाए। उससे पहले वाले मैच में रीजा हेनरिक्स ने काफी अच्छे रन बनाए, यानी कि इस समय इनके तीनों प्लेयर फॉर्म में आए हैं आखिरी के दो मैच में, तो हो सकता है कि जेएसके के बल्लेबाज यहां पर भी फॉर्म में आ जाए और यहां पर भी आपको गजब का परफॉर्म करके दे दे। ये जो मैच होने वाला है ये जोहानिसबर्ग में होने वाला है, तो यहाँ पे रन बनने के आसानी से काफी अच्छे चांस है। जो भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी कर रही है, अगर वहां पे 180 रन से कम बनाए गए तो मुझे लगता है कि चेस करने वाली टीम आसानी से मैच विन करने वाली है। जो भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी कर रही है कम से कम उन्हें 190 रन बनाने होंगे अगर यहाँ पे मैच को जीतना है। ये जो मैच होने वाला है सबसे पहले मैं आपको यहाँ से कहूँगा तीस शुभ को लेकर के चले ना, क्योंकि दी फेरारियो का बल्लेबाजी क्रम नंबर 6 पे आएगा और काफ़ी नीचे भी आएगा। अगर जोबर की टीम को ये मैच जीतना है तो शुरू के चार प्लेयर ही आपको परफॉर्म करके देने चाहिए। डी फेरारियो मेनली आपको तभी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं जब इसकी टीम पहले बल्लेबाजी करे। अगर आप मान लो कि 10 टीम बना रहे हो, 12 टीम बना रहे हो मिनी जीएल और मेगा जीएल के लिए, जहां पे लाखों लोग खेल रहे हैं, वहां पे आप एक या फिर दो टीमों में अपने ऐसा कर सकते हो जहां पे आप तीस शुभ को ना लेकर के डी फेरारियो को ले लो, लेकिन तब जब जोबर्ग की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है। अगर सनराइजर की टीम मैच चेस कर रही है वहां पे तीस शुभ को ना लेकर के दी फेरारियो को अपनी दो टीमों में लेकर के चल सकते हो मिनी जीएल और मेगा जीएल की टीम में।
यहाँ से ऑलराउंडिंग ऑप्शन है सबसे पहले मार्को जेंसन, जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर सेवन पे आकर के रन भी बना रहा है, बॉलिंग से भी आपको चार ओवर पूरा कर रहा है। जिस तरीके का लंबा बॉलर है, इसको काफ़ी अच्छा बाउंस भी मिल रहा है और काफ़ी अच्छा स्विंग भी बॉल कर रहा है। शुरू के ओवर्स में काफ़ी अच्छा सीम कर रहा है बॉल और कहीं ना कहीं इस समय सनराइजर की टीम ने इसको काफ़ी अच्छा खोज किया हुआ है। एक बार फिर से मैं लेकर के चलूंगा, मार्करम को भी लेकर के चलेंगे, जो कि सनराइजर की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है। आखिरी वाले मैच गजब की बल्लेबाजी भी किया हुआ है, बल्लेबाजी में भी नंबर चार पे आ रहा है। हर मैच में आपको एक एक ओवर बॉल भी कर रहा है। अगर सामने कोई लेफ्टी बल्लेबाज है वहाँ पे ऑफ ब्रेक बॉलर मार्करम वहाँ पे अच्छी बॉल भी कर सकता है। ये वाले मैच में सबसे ज़रूरी चीज़ आपके लिए समझने के लिए क्या है कि कौन सी टीम में कितने बॉलर्स यहाँ पे बॉल करने वाले हैं। यहाँ पे दी वॉवेल हो गया, वो बार्टमैन हो गया, एल डॉसन हो गया, एस हार्मर हो गया, चार बॉलर हो गए, मार्को जेंसन हो गया और पी क्रू से यहाँ से क्रूगर हो गया और मार्करम हो गया। सेवन बॉलिंग ऑप्शन है। अब इसमें हो क्या रहा है, यहाँ पे मार्क यहाँ से मार्को जेंसन हर मैच चार ओवर पूरा कर रहा है। यहाँ से दी वॉवेल हो गया, वो बार्टमैन हो गया, ये दोनों चार चार ओवर पूरा कर रहे हैं। अब यहाँ पे एल डॉसन कई बार चार ओवर पूरा कर रहा है, लेकिन कई बार तीन ओवर बॉल भी कर रहा है। ये दोनों बॉलर का मिला करके छः ओवर से लेकर के सात ओवर के करीब होगा। अब बचे हुए जो ओवर आएंगे ना, वो कई बार मार्करम एक से दो ओवर कर दे रहा है, कई बार पी क्रूसर क्रूगर भी एक से दो ओवर कर दे रहा है। ये दोनों का मिला करके दो ओवर से तीन ओवर के करीब बॉल हो रहा है। मार्करम और क्रूगर मिला करके दो ओवर से लेकर के तीन ओवर के करीब बॉल कर रहे हैं हर मैच में। तो इनके जो ओवर कम किए जा रहे हैं वो किए जा रहे हैं हार्मर और एल डॉसन के। ये दोनों ज़्यादातर मौकों पे तीन तीन ओवर ऐसे बॉल कर रहे हैं, इनके एक एक दो दो ओवर कम भी किए जा रहे हैं। तो अभी के लिए मैं एल डॉसन और एस हार्मर में से किसी को नहीं लूंगा, क्योंकि ये दोनों स्पिनर है और स्पिनर यहाँ पे कोई इतना अच्छा रोल कर नहीं रहे, इतनी अच्छी बॉल कोई स्पिन हो नहीं रही है। कोई बहुत अच्छा बॉलर हो, काफ़ी अच्छा लेग ब्रेक बॉलर हो, तभी जा करके यहाँ पे कुछ कर पाएगा। तो अभी के लिए वो बार्टमैन और दी वॉवेल दोनों को लेकर के चल रहा है। दी वॉवेल जो कि शुरू के ओवर्स में नई बॉल से बॉल कर रहा है, शुरू के ओवर्स में सीम कर रहा है। पहला ओवर हो गया, तीसरा ओवर हो गया, शुरू के ओवर्स में बॉल कर रहे हैं दी वॉवेल और मार्को जेंसन, ये दोनों शुरू के ओवर्स में बॉल कर रहे हैं। ओ बार्टमैन जो कि आपको आखिरी के ओवर्स में बॉल कर रहा है, है ना। तो ये तीनों बॉलर इनके सबसे मेन बॉलर है। वहीं अगर जेएसके के मेन बॉलर्स के बारे में आप चेक करोगे, यहीं पे आपका सारा मैच है। L Williams, N Burger, Imran Tahir, ये तीन इनके मेन बॉलर्स हैं। कई बार यहाँ से के सिमंस को भी खिला लिया जा रहा है, जो कि आपको दो दो ओवर बॉल कर रहा है, है ना। मोइन अली हो गया, डेविड वेस हो गया, क्योंकि अब जो है रोमारियो शेफर्ड को नहीं खिलाया जा रहा है। अगर यहाँ से रोमारियो शेफर्ड को खिलाया जाएगा तो ये कंफर्म है कि तीन से चार ओवर बॉल करेगा। अगर रोमारियो शेफर्ड को खिलाया जा रहा है तो डेविड वेसे के ओवर कम कर रहे हैं, लेकिन अगर रोमारियो शेफर्ड को नहीं खिलाया जा रहा है तो डेविड वेसे के ओवर किए करवाए जाएंगे। L Williams, N Burger, Imran Tahir, ये तीनों आपको चार चार ओवर पूरा बॉल करके देने चाहिए। के सिमंस ज़्यादातर मौकों पे एक या फिर दो ओवर बॉल करेगा, वैसे भी स्पिनर है, वो भी काफ़ी लो लेवल का है।
मोइन अली ज़्यादातर मौकों पे तीन ओवर करीब बॉल करेगा, डेविड वेस्ट से ज़्यादातर मौकों पे तीन ओवर करीब बॉल करेगा। तो इस तरीके से जोबर्ग की टीम अपने बॉलर्स का यूज कर रही है, जिसमें मेन बॉलर आपके लिए रहेंगे एल विलियम्स, जो कि जोबर्ग का सबसे मेन बॉलर है, सबसे अच्छा विकेट टेकर बॉलर है। ये मेनली ज़्यादा अच्छी बॉल तब करता है जब इसकी टीम सेकंड बॉल करती है, लेकिन पहले बॉल में भी अच्छा बॉलर है, आखिरी ओवर्स में बॉल करने वाला बॉलर है। तो एल विलियम्स को लेकर के जरूर से चलेंगे। आपका इस वाले मैच में सारा का सारा जो रिस्क रहेगा वो बल्लेबाजी में रहेगा। Faf du Plessis, Reeza Hendricks, L du Plooy, David Malan, Tom Abell, J Herman सारे अच्छे प्लेयर हैं डब्ल्यू मैथसन के अलावा। जे हरमन बल्लेबाजी में ओपनर आएगा, जीतने वाली टीम का प्लेयर हमें लग रहा है। टॉम एबेल बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आएगा, डेविड मलान बल्लेबाजी में ओपनर आएगा। जीतने वाली टीम के तीनों प्लेयर जो है उनका परसेंटेज लेवल काफी कम है। अब यहाँ पे हारने वाली टीम जो कि हमें लग रहा है फाफ डु प्लेसिस ओपनर आएगा रीजा हेनरिक्स के साथ, एल दुप्लॉय नंबर तीन पे आएगा, यानी कि छह के छह प्लेयर शुरू के तीन बल्लेबाज है। तो ये छह में से जिसकी टीम आपको लग रहा है कि मैच जीतने वाली है, क्योंकि यहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम नजर आ रहा है, वहां पे कहीं ना कहीं बल्लेबाज आपके लिए जरूरी रहेंगे, यहीं पर आपको रिस्क लेना है। उससे पहले अगर आप इसी मैच में मेरे फैंटेसी टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो तो उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel को ज्वाइन होना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से फ्री में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। आगे नाले साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी के हर एक मैच की फाइनल टीम आपको इसी चैनल को मिलने वाली है, तो ज्वाइन करके रख लो। फ्री की चीज़ है, फ्री में ज्वाइन होना है, फ्री में हर चीज़ है, तो फ्री में अपनी फाइनल टीम भी आपको भेजूंगा, तो ज्वाइन करके जरूर से रख लो। सबसे पहले रिजा हेनरिक्स को लेकर के चलेंगे, क्योंकि आखिरी वाले मैच में इसको चांस भी मिला नहीं मिला है। उससे पहले वाले मैच में गजब के रन बनाए। एल दुप्लॉय को भी लेकर के जरूर से चलेंगे, क्योंकि इस सीजन में अलग ही फॉर्म है, भले ही छोटे देश का प्लेयर है लेकिन इस सीजन में गजब की बल्लेबाजी किया हुआ है। जे हरमन को ना लेने का दो रीजन है कि सीजन में सिर्फ इसने एक, एक ही ऐसा मैच हुआ है जहां पर इसने रन बनाए। यहां पर भी ये बल्लेबाजी में फ्लॉप हुआ, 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 यहां पर सिर्फ एक एम आई केप टाउन जो कि सीजन में सबसे खराब परफॉर्म कर रही है, उसी टीम के खिलाफ इसने रन बनाए, यहाँ पर भी ये फ्लॉप हुआ है। तो अभी के लिए मैं जे हरमन को लेकर के नहीं चल रहा हूँ, तो हम एबल और डेविड मिल, अ, मलान को लेकर के चलेगा सोच रहा हूँ। दोनों अच्छे प्लेयर है, दोनों अपनी टीम के लिए रन बना रहे। तो हम एबल अगर सनराइजर की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, वहां पे आपको हर मैच में रन बना रहा है। यहाँ पर भी इसने काफी अच्छे रन बनाए, यहाँ पर भी रन बनाया हुआ है। तो टॉम एबल ने इस सीजन में पांच में से तीन मैच अच्छे रन बनाए हुए हैं। अगर इसकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, वहां पे टॉम एबल आपको गजब की बल्लेबाजी कर सकता है, क्योंकि लंबे लंबे छक्के मारने वाला ही तो मिस्टर वाला प्लेयर है। डेविड मलान अगर बल्ले पे बॉल सही से चढ़ने लग जाना तो कंसिस्टेंसी का बादशाह प्लेयर, हर मैच में रन बनाने वाला प्लेयर है, लेकिन इस सीजन के सिर्फ पहले मैच में रन बनाया और हर मैच में फ्लॉप है। लेकिन वापस से मैं लेकर के चल रहा हूँ, मेरा मन कह रहा है कि वापस से लेकर के चलना चाहिए। फाफ डु प्लेसिस को ना लेने का दो ही रीजन है। पहला कि आखिरी वाले मैच में इसने काफी अच्छे रन बनाए हैं, है ना। दूसरा कि हमें लग रहा है कि जोबर्ग की टीम मैच हारने वाली है। अगर जोबर्ग की टीम को ये मैच हारना है तो फाफ डु प्लेसिस के फ्लॉप होने के पूरे पूरे चांस है। और फाफ डु प्लेसिस को मेनली आपको तब लेकर के चलना है जब इसकी टीम मैच चेस कर रही है। पहले बल्लेबाजी में ज़्यादातर मैच में ये फ्लॉप हुआ है क्योंकि समझ ही में नहीं आ रहा है इसको कितना तेज खेलना है या कितना स्लो खेलना है। अब यहाँ से मेनली अब मेरा ग्यारहवां प्लेयर जो रहेगा वो फाफ डु प्लेसिस रह सकता है या फिर जे हरमन रह सकता है, जिसकी भी टीम यहाँ पे जे हरमन फाफ डु प्लेसिस हो गया। मोइन अली को लेकर के चलना जरूरी है क्योंकि इस समय बल्लेबाजी में भी पूरा चांस मिल रहा है, पांचवें नंबर पे आ रहा है, बॉल से भी तीन ओवर चार ओवर कर रहा है, तो जरूरी प्लेयर है, मस्ट पिक रहेगा मोइन अली। आप कैप वीसी भी बना करके चल सकते हो। अभी के लिए मैं मार्को जेंसन को कैप और मोइन अली को वीसी बना करके चल रहा हूँ, लेकिन इसके अलावा आप यहाँ से मार्करम हो गया है ना, वो बार्टमैन हो गया, एल विलियम्स हो गया, ये तीनों प्लेयर भी आपके लिए कैप और वीसी के लिए कहीं से भी खराब नहीं है। तीनों प्लेयर फॉर्म में, तीनों प्लेयर आपको गजब का परफॉर्म करके दे सकते हैं। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। फाइनल टीम जो भी होगी वो टॉस होने के बाद अपने Telegram Channel का आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में फ्री में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। चैनल पे पहली बार आए हो नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। आगे ले मैचेस की फाइनल टीम आपको इसी चैनल को मिलने वाली है।